हलो दोस्तों नमस्कार गुड मॉर्णिंग कैसे हैं आप सभी आई होप सब अच्छे होंगे मैं भी बहुत अच्छी हूँ तो आज एक छटी सी वीडियो जो घरे लूप आयों से ही संबन देते हैं जो धादी नानियों के टोटके उपचार होते हैं धर में ही रखी वी चीज हो या धूप में पच्छा जुलस जाती है तो वहां पे आपको क्या करना है आलो का कच्छे आलो का रस निकालके लगाना उससे आपको बहुत फैदा मिलेगा नमबर दो चाच में थोड़ा सा सोड़ा डालकर पीने से पिसाव की जलाने या पिसाव से संबने तो जो भी पर महिलाओं को पीरियाट के दोरान होने वाले दर्द से एगर छुटकार चाईए तो नीवू के नीवू का रस पानी में ने चोड़कर दो-तीन वार पी लेने से आराम मिलता है एक नीवू ठंडा रहता है लेकिन पीरियाट के दोरान अगर नीवू का पानी इस तरीके से हम बड़ी राहत मिलती है नंबर चार मक्षन में थोड़ा सा केसर मिलाकर रोजाना लगाने से काले फटे होट सुंदर और गुलाव होने लगते हैं नंबर चार मुह की बदभू से परिशान हो तो दालचीनी का टुकड़ा मुह में रख लेने से मुह की बदभू त्रंसांत हो जाती है वे बचों में नाक बहने की परिशानी होती है तो यूकिलिप्टिस जो सफेदा होता है का तेल रुमाल में डाल कर सुंगे उससे आराम मि बचते हैं और जो सफेद हो गए हैं वो काले भी होने लगते हैं नंबर डेक्स चाय पत्ती के उबले हुए पानी से बाल दुए इससे बाल कम गिरते हैं बैंगन के बढ़ते में सहत मिलाकर खाने से अनिद्रा रोक जिनको नीद नहीं आती उसका नास होता इसा शाम को भु गले में खरा सुने पर सुबह सोफ चवाने से बंद गला खुल जाता है नंबर लेवन सबीरे भूके पेट तीन चार अख्रूट की गरिया निकाल कर खाने से खुच ही दुन खाने से घुटनों के दर्द में राहत मिलती है नंबर बारा ताजा हरा धनिया मसल कर सूंगने स च्छी के आना बंद हो जाता है मनेक्ष्ट प्याज का रस लगाने से मस्सों की छोटे चोटे टुकडे होगा ज़ड से घड़ जाते हैं प्याज के रसमें निबू का रस मिलाकर पीने से उल्टी आना ततकाल बंद हो जाता है गैस की तकलिफ से तुरंत रहात पाने के कि पॉइ जाता है निबू.